नमस्कार, मैं रेणु कुमारी, आप देख रहे हैं Public Asia News चैनल। इसी के साथ अब वक्त है पंजाब की बड़ी खबरों का। पहली खबर की ओर चलते बता दें, आम आदमी पार्टी ने सोमवार को मोहाली से लोकसभा चुनाव प्रचार अभियान की शुरुआत कर दी है। पार्टी ने लोकसभा चुनाव के लिए नया स्लोगन लॉन्च किया है, जिसका नाम संसद में भगवंत मान खुशहाल पंजाब में बढ़ेगी शान। बता दें, इस मौके पर पंजाब के सीएम भगवंत मान और दिल्ली के सीएम अरविंद केजरीवाल भी मौजूद रहे। और अगली खबर की ओर चलते बता दें, लोकसभा चुनाव का शंखनाद किसी भी समय हो सकता है। तमाम दावों प्रतिवादों के बीच पंजाब की सारी सियासत अब तेरह लोकसभा सीटों पर केंद्रित हो गई है। एक दूसरे को पटखनी देने के लिए कई दाव पैच अपनाए जा रहे हैं। तेरह सीटों के तिलिस्मा को तोड़ने के लिए सभी पार्टियों ने अपना पूरा दम लगा दिया है। सूबे में इस बार का लोकसभा चुनाव कई मायनों में अलग होने वाला है। आम आदमी पार्टी पहली बार पंजाब की सत्ता में रहते हुए चुनाव मैदान में उतर रही है। वहीं भारतीय जनता पार्टी की ओर से शिरोमणि अकाली दल भी गठबंधन तोड़कर पहली बार अलग अलग लड़ रहे हैं। शिरोमणि अकाली दल एवं बसपा में भी गठबंधन टूट गया है। सरदार प्रकाश सिंह बादल के बिना पहली बार चुनाव मैदान में उतर रहे शियद ने चुनाव से ठीक पहले शियद संयुक्त का विलय करवा दिया। इस बात के संकेत दिए हैं कि वह रूठों को साथ लेकर चलेगा। साल 2019 के लोकसभा चुनाव में तेरह में से आठ सीटें जीतने वाली कांग्रेस में भी कई चेहरे बदल गए हैं। खास बात यह है कि चंडीगढ़ और हरियाणा में झप्पियां डाल रही कांग्रेस और आम आदमी पार्टी पंजाब में एक दूसरे के आमने सामने होगी, वो भी मुख्य प्रतिद्वंदी के रूप में। और अगली खबर की ओर चलते बता दें, बेअदबी मामले में फंसे डेरा सिरसा गुरमीत राम रहीम को पंजाब हरियाणा हाई कोर्ट से राहत मिल गई है। इस मामले पर डेरा मुखी के खिलाफ ट्रायल कोर्ट में चल रही कार्यवाही पर हाई कोर्ट ने रोक लगा दी है। डेरा मुखी द्वारा इस मामले की सीबीआई से जांच करवाने की मांग को हाई कोर्ट ने लार्जर ब्रांच को रेफर कर दिया है। और अगली खबर की ओर चलते बता दें, पंजाब में रविवार को दोपहर बाद कई जिलों में धूप के बीच बादल छाए रहे हैं। मौसम विभाग के अनुसार 13 मार्च तक पंजाब में मौसम साफ रहेगा। 14 मार्च को पश्चिम विक्षोभ के प्रभाव से पंजाब के कई जिलों में 30 से 40 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से तेज हवाएं चलने व बारिश की संभावना है। इस दौरान ओलावृष्टि भी हो सकती है। रविवार को पटियाला व अमृतसर में अधिकतम तापमान 27.8 डिग्री सेल्सियस दर्ज किया गया है। चंडीगढ़, लुधियाना, पठानकोट, फरीदकोट, बरनाला में अधिकतम तापमान 26.3 से और 26.8 डिग्री सेल्सियस के बीच दर्ज किया गया। और आखिरी खबर की ओर चलते बता दें, आप पार्टी की तरफ से सोमवार को पंजाब में चुनावी कैंपेन लॉन्च किया गया है। इस दौरान आपके राष्ट्रीय संयोजक दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल और पंजाब के मुख्यमंत्री भगवंत मान मौजूद रहे। ऐसी ही तमाम जानकारी के लिए देखते रहें Public Asia News चैनल। नमस्कार।